हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना मित्तल अपनी फ्रेंड की रिक्वेस्ट पर देखिए ये एक बहुत प्यारा सी लेडीज़ जैकेट लेकर आई हूँ। ये मैंने लेडीज़ फुल cardigan या जैकेट आप कुछ भी बोल सकती हैं, ये बनाया है। ये देखिए, इसमें मैंने ये गर्ल्स के लिए है और इसकी मैंने चारों पीसीज में सेम बुनाई डाली है। बैक में भी मैंने यही वाला पैटर्न डाला है, फ्रंट में भी। ये थोड़ा स्ट्रेचेबल है तो गर्ल्स को पहनने के बाद बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए, ये गर्ल्स को एकदम से फिट आएगा। ये मैंने चार पांचों पीसीज में सेम बुनाई डाली है और ऊपर से मैंने इसमें कॉलर बनाया है। ये ये मैंने सिंपल कॉलर बनाया है। आप इसमें अपने हिसाब से फंदे डाल सकते हैं, लेकिन आप ये ना सोचें कि ये छोटा हो गया है, क्योंकि ये वाली बुनाई पहनने के बाद खुलती है। मैंने ये एक सत्रह साल की लड़की के लिए बनाया है, जिनको रेडीमेड जो cardigan या जैकेट है वो थर्टी एट नंबर का आता है। तो मैंने इसमें यहाँ पर, यहाँ आगे मैंने इसमें इस जगह पर सिक्सटी फंदे और सिक्सटी, इन दोनों पीसीज में मैंने सिक्सटी सिक्सटी फंदे डाले हैं और पीछे बैक में मैंने यहाँ पर एक सौ दस फंदे डाले हैं। और यहाँ पर मैंने इसमें ये देखो, ये वाला बॉर्डर बनाया है। ये बॉर्डर भी मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ और ये डिज़ाइन कैसे डाला है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, मैं आपको एक छोटा सा पैटर्न दिखा रही हूँ। इसके लिए हमें सबसे पहले हमें इसमें मैंने ग्यारह फंदे का बॉर्डर बनाया है। यहाँ पर मैं आपको सात फंदों का बनाकर दिखा रही हूँ। ये देखो, एक फंदा हमें पहला सीधा उतार लेना है, दूसरा फंदा हमें ऐसे उल्टा सिंपल बॉर्डर की तरह, फिर एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा, फिर एक उल्टा और फिर से एक सीधा। ये देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ये मैं थोड़े छोटे बच्चे के लिए बना रही हूँ, तो इसलिए मैंने इसमें सात फंदे की बटन पट्टी बनाई है। अब हमें ये डिज़ाइन बनाना है। इस डिज़ाइन पैटर्न के लिए हमें पाँच पाँच फंदे, पाँच फंदे डिज़ाइन के लिए और पाँच उल्टे ये बीच के लिए, फिर पाँच डिज़ाइन के लिए, पाँच बीच के लिए, पाँच पाँच फंदों का हमें इसमें डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो सबसे पहले मैं पांच फंदों का डिज़ाइन बनाती हूँ। ये देखो, तो जो डिज़ाइन बनेगा वो कैसे बनेगा, ऐसे हम ऐसे सेकंड फंदा उठाएंगे ये वाला, और इसको हम ऐसे आगे लाएंगे और पहले हम ये सेकंड फंदा बुनेंगे और उसके बाद हम ये फर्स्ट फंदा बुनेंगे। ये इसके बाद ये जो एक सेंटर में फंदा है, इसको हम सिंपल ऐसे बुनेंगे। अब हम फिर से, अब देखो, अब हम पहले, अभी हमने पहले सेकंड वाला, अब यहाँ से ऐसे पीछे से ऐसे फंदा लेंगे इस तरह से, सेकंड नंबर वाला ये देखो, और इस फंदे को हम बुन लेंगे और उसके बाद हम ये फर्स्ट वाला फंदा लेंगे और इसको भी बुन लेंगे और इनको हम नीचे उतार देंगे। अब हम पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। धागा पीछे करेंगे, फिर वही ये वाला फर्स्ट फंदा थोड़ा सा ऐसे खींचेंगे ऐसे, और इसको ऐसे आगे लाकर पहले फर्स्ट फंदा बुनेंगे और उसके बाद सेकंड बुनेंगे और उसके बाद फर्स्ट फंदा ऐसे बुनेंगे। इन दोनों को हम नीचे उतार देंगे। अब हम ये सेंटर का फंदा बुनेंगे, ये दो और एक तीन, और अब हम यहाँ से ये देखो ऐसे सेकंड वाला फंदा। अगर आपको ये पैटर्न हार्ड लग रहा है तो दूसरा ये है कि हम दो फंदे निकालेंगे और दो फंदे निकालने के बाद ये देखो इस सिलाई में पहले ये फंदा लेंगे आगे वाला, और अब हम ये पीछे वाला फंदा लेंगे और इसको आगे डाल देंगे। अब हम इन दोनों फंदों को बुन लेते हैं। इसी तरह से हमारी पूरी सिलाई बनेगी। अब हम फिर पांच उल्टे, फिर पांच का डिज़ाइन, पूरी सिलाई हम बना लेते हैं। ये देखिए हमारी पूरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम उल्टी सिलाई पर आ गए हैं। उल्टी सिलाई हमारी पूरी, जिन फंदों में हमने ये देखो, जिन फंदों में हमने केबल चेंज किया था ये वाला, ये पांचों फंदे हमें उल्टे बनाने हैं। और ये जो हमने उल्टे किए थे इधर से, ये हमें बाद में एक दो सिलाई में प्रॉब्लम होएगी, सीधे नज़र आएंगे, तो इनको हमें सीधा बनाना है। तो ये जो डिज़ाइन वाले फंदे हैं, पहले मैं ये उल्टे बना लेती हूँ, ए सॉरी हाँ उल्टे बना लेती हूँ। एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। अब हम धागा पीछे करेंगे। जो हमने सिंपल पांच उल्टे फंदे बनाए थे उनको हम पांच सीधे बना लेते हैं। एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। ये देखो, फिर धागा आगे करेंगे और ये पांच फंदे हम अपने एक, दो, तीन, चार और एक पाँच, ये पांच जिसमें केबल चेंज किया था वो वाले पांच फंदे हैं। अब हम अपनी इस बॉर्डर पर आ गए हैं। ये बॉर्डर देखिए, ये फंदा हमारा निकल गया। देखो यहाँ पर ये फंदा हमें ये वाला, ये वाला हमने यहाँ पर ऐसे आपको नज़र आएगा, ये इधर सीधा, ये उल्टा है। इधर देखेंगे ये वाला फंदा हमें उल्टा नज़र आ रहा है, तो धागा पीछे करेंगे और इसको सीधा बनाएंगे। जो सीधा नज़र आएगा उसको उल्टा, और ये देखो सीधा नज़र आ रहा है तो इसको हम उल्टा बनाएंगे। फिर धागा पीछे, ये उल्टा नज़र आ रहा है, इसको सीधा, ये सीधा नज़र आ रहा है, उल्टा। यानी कि इसमें जो हम बॉर्डर होता है उसका अपोजिट करते हैं, उल्टे को सीधा और सीधे को उल्टा करते हैं। ये देखिए ऐसे। अब हम अपनी नेक्स्ट सिलाई पर आ गए हैं। पहला फंदा हमें देखो उल्टा नज़र आ रहा है, तो पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे। इसको उतार लेते हैं, धागा आगे करेंगे, ये सीधा नज़र आ रहा है, इसको उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा और फिर से सीधा। ये फिर वही डिज़ाइन पैटर्न सेम रहेगा। एक और एक दो, ये सेकंड नंबर का फंदा थोड़ा ऐसा करेंगे। आप चाहें तो इनको भी हम ऐसे पहले बाहर निकालेंगे। अब हम सबसे पहले ये फंदा ऐसे पीछे डालेंगे और ये वाला सेकंड वाला फंदा हम आगे लाएंगे और इन दोनों फंदों को हम बुन लेते हैं। ये देखो, ये बीच का फंदा एक है, इसे सिंपल बुनेंगे। अब ये दो फंदे, ये दो फंदे भी निकाल लेते हैं। इसमें हम आगे की साइड से लेंगे, पहले ये फंदा और ये पीछे वाला फंदा ऐसे पीछे की साइड करके आगे ले आएंगे ऐसे। ये देखो, अब हम धागा आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। ये हमारे आखिर तक, ये देखो इसमें भी पांच उल्टे हैं, ये, ये पांचों हमारे उल्टे चलते जाएंगे। ये कलर मेरा थोड़ा लाइट है इसलिए आपको थोड़ी प्रॉब्लम होएगी समझने में। अब हम धागा पीछे ले जाएंगे फिर से, ये देखो ऐसे, ये ऐसे सेकंड फंदा ऐसे, और ये वाला हम बीच का फंदा, और यहाँ पर फिर से दो फंदे, पहले पीछे का बुनेंगे और फिर हम उसके बाद आगे वाला। ऐसे ही हम पूरी सिलाई बुनते जाएंगे। अब हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई, फिर हम उल्टी सिलाई पर आ गए हैं। अब हमें क्लियर नज़र आ रहा है, ये पांच फंदे हमारे ये हमारे उल्टे फंदे हैं, देखो हमें पांचों फंदे उल्टे क्लियर नज़र आ रहे हैं, ये और ये सीधे नज़र आ रहे हैं। तो सबसे पहले हम अपने पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। धागा पीछे ले जाएंगे और पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। इस तरह से हम अपना ये पूरा स्वेटर बनाते जाएंगे। ये हमारा बॉर्डर आ गया। देखो ये पहला फंदा उल्टा नज़र आ रहा है, सीधा बनाएंगे, सीधा नज़र आ रहा है, उल्टा बनाएंगे। इस तरह से हम ये वाला डिज़ाइन पैटर्न बना सकते हैं। बहुत सिंपल है, बहुत इजी है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन पैटर्न बनता जाएगा। बहुत जल्दी आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं, बहुत इजी है और बहुत जल्दी आप इसको तैयार कर लेंगे। ये लीजिए। Thank you, have a nice day.